Hello everyone, this is your Roshan भैया एंड आज के इस वीडियो में Social Science से आप लोगों को मैं 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तैयारी करवाने जा रहा हूं, जो कि आपका 2024 बोर्ड एग्जामिनेशंस में 100% गारंटीड है कि क्वेश्चंस यहां से ज़रूर मिलेगा। तो एनी हाउ इन सभी क्वेश्चन आंसर्स को अच्छे से ज़रूर याद कर लेना एंड आप कमेंट करके हमें ये ज़रूर भी बताना कि इन 30 में से आप लोगों ने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, कितनों का सही जवाब दिया है। चलिए एक एक करके अब मैं आप लोग को यहाँ पे सारे क्वेश्चंस और उसके आंसर्स बताता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है, who described Giuseppe Mazzini as the most dangerous enemy of our social order. किसने ग्यूसेपी मैजिनी के बारे में यह कहा था कि वो हमारे सोशल ऑर्डर के मोस्ट डेंजरस इनिमी हैं? लुइस फिलिपी ने, ग्यूसेपी मैजिनी ने, ग्यूसेपी गैरीबाल्डी ने या फिर ड्यूक मैटरनिक ने? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ड्यूक मैटरनिक ने कहा था। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 2 है, who became the king of United Italy in 1861? 1861 में यूनाइटेड इटली का राजा किसे घोषित किया गया था? ग्यूसेपी गैरीबाल्डी को, विक्टर इमैनुअल टू को, काउंट कैवूर को या फिर ग्यूसेपी मैजिनी को? राइट आंसर इसका क्या होगा? Option B, Victor Emmanuel two को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है, the treaty of Constantinople was signed in. Treaty of Constantinople कब साइन हुआ था? 1832 में, 1833 में, 1834 में या 1835 में? राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन ए, 1832 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 है, who is the author of the book Hind Swaraj? Hind Swaraj के ऑथर इनमें से कौन है? भगत सिंह, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस या महात्मा गांधी? राइट आंसर इसका होगा option D, Mahatma Gandhi. Next question number 5 है, dash and dash formed the Swaraj party. Swaraj party को इनमें से किन लोगों ने मिलकर फॉर्म किया था? सी आर दास और महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास, जवाहरलाल नेहरू और सी आर दास या जवाहरलाल नेहरू और मोतीलाल नेहरू? तो इसका राइट आंसर होगा option B, Motilal Nehru and C R Das. इन लोगों ने ही मिलकर स्वराज पार्टी फॉर्म किया था। अगला क्वेश्चन नंबर 6 है, Simon Commission arrived in India in. Simon Commission Bharat में कब आया था? 1928 में, 1939 में, 1929 में या 1932 में? राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन ए, 1928 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7 है, who painted the first image of Bharat Mata? Bharat Mata की पहली इमेज किसने पेंट की थी? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने, मोतीलाल नेहरू ने या उपेंद्रनाथ टैगोर ने? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने भारत माता की पहली इमेज पेंट की थी और ये की थी 1870 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है, Gandhi Irwin pact was signed on. Gandhi Irwin pact कब साइन हुआ था? 5 मार्च 1932 को, 5 मार्च 1931 को, 5 अप्रैल 1931 को या 5 अप्रैल 1932 को? राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन बी, 5 अप्रैल 1931 को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 है, among the following who discovered America. इनमें से अमेरिका की खोज किसने की? मार्को पोलो ने, क्रिस्टोफर कोलंबस ने, हेनरी फोर्ड ने या मार्को पोलो? यहाँ पे ये ऑप्शन रिपीटेड है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option B, Christopher Columbus. Christopher Columbus ने अमेरिका का खोज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 है, by whom was Sambad Kaumudi Bengali weekly newspaper published in 1821। 1821 में संवाद कौमुदी नाम का एक बंगाली वीकली न्यूज़पेपर पब्लिश हुआ था। तो किनके द्वारा ये पब्लिश किया गया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा, सी आर दास के द्वारा, राजा राम मोहन राय के द्वारा या फिर स्वामी विवेकानंद के द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, राजा राम मोहन राय के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 है, the first printing press in India was brought by the. First printing press India में किसके द्वारा इनमें से लाया गया था? पोर्टुगीज मिशनरीज के द्वारा, फ्रेंच मिशनरीज के द्वारा, डच मिशनरीज के द्वारा या फिर इंग्लिश मिशनरीज के द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, पोर्टुगीज मिशनरीज के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 है, in India the first printing press came in. Bharat में पहली प्रिंटिंग प्रेस कहाँ पर आया था? गोवा में, केरला में, बंगाल में या तमिलनाडु में? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, गोवा में। क्वेश्चन नंबर 13 है, which of the following was the first book printed by John Gutenberg. John Gutenberg ने इनमें से किसको पहली बार प्रिंट किया था? डायमंड सूत्र को, चैप बुक को, ग्रिम्स फेयर टेल्स या फिर बाइबल। तो इसका राइट आंसर होगा option D, Bible. Next question number 14 है, which of the following is not the community owned resource. इनमें से कौन सा कम्युनिटी ऑन्ड रिसोर्स नहीं है, जो नहीं है हमें वो बताना है। तो grazing grounds, burial grounds, village ponds, ये तीनों तो कम्युनिटी ऑन्ड रिसोर्स है, ये वाला कम्युनिटी ऑन्ड रिसोर्स नहीं है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, privately owned house. Next question number 15 है, the first international earth summit was held in Rio de Janeiro in Brazil in. पहली इंटरनेशनल अर्थ समिट जो कि हेल्ड हुई थी रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में, वो यहाँ इनमें से कब हुई थी? अगस्त 1991 में, अगस्त 1992 में, अगर या फिर जून 1991 में या जून 1992 में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, जून 1992 में। नेक्स्ट आगे अब क्वेश्चन नंबर 16 है, the Buxar tiger reserve is situated in which of the following state. Buxar tiger reserve इनमें से किस स्टेट में स्थित है? वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, राजस्थान या गोवा? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option A, West Bengal.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 है, in which one of the following states Periyar tiger reserves located. Periyar tiger reserves इनमें से किस स्टेट में स्थित है? केरला में, छत्तीसगढ़ में, तमिलनाडु में या वेस्ट बंगाल में? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए केरला में। याद रखना पेरियार टाइगर रिजर्व्स कहाँ पे है? केरला में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन एटीन है, what was the aim of Chipko movement. Chipko movement का क्या एम था? Water conservation, human rights, forest conservation या फिर एग्रीकल्चर एक्सपेंशन। तो राइट आंसर होगा option C forest conservation. Next question number 19 है, which of the following is known as golden fibres. इनमें से गोल्डन फाइबर्स के नाम से किसको जाना जाता है? कॉटन को, जूट को, हेम्प या सिल्क, किसको? ऑप्शन बी होगा जूट को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 है, minerals need to be conserved because. Minerals को हमें बचा के रखने की ज़रूरत है क्योंकि, अब इसमें कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे स्टेटमेंट दिया हुआ है तो इन स्टेटमेंट को पढ़ना है, देन यहाँ पे आपको ऑप्शन चूज़ करना है। देखते हैं इसमें कौन-कौन से स्टेटमेंट सही है कि मिनरल्स को बचा के रखने की ज़रूरत है, क्यों ज़रूरत है। तो पहला में यहाँ पे दिया हुआ है दे आर रिन्यूएबल, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा। ऑप्शन स्टेटमेंट 2 दिया है दे आर डिप्लीटिंग रैपिडली, तो बिल्कुल ये सही है, इस वजह से रैपिडली डिप्लीट हो रहा है, कम हो रहा है, इस वजह से हमें बचा के रखने की ज़रूरत है, तो ये तो सही है। थर्ड है they are needed for countries industrial development, बिल्कुल सही, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए कंट्री का लिए ये ज़रूरी है, तो इसलिए भी बचा के रखने की ज़रूरत है। एंड फोर्थ है their formation is very fast, तो ये भाई गलत है, वेरी फास्ट नहीं है। तो ये 2 और 3 सही हो रहा है, तो देख ले रहे हैं 2 और 3 कहाँ है, ऑप्शन बी में, तो ये हम लोग का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, the largest solar plant of India is located at. Largest solar plant India में कहाँ पर स्थित है? माधवपुर, तमिलनाडु, मदुरई या गोवा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए माधवपुर में। क्वेश्चन नंबर 22 है, Kakrapar nuclear power station is located in the state of. Kakra new nuclear power station इनमें से किस स्टेट में लोकेट करता है, कहाँ पे स्थित है मतलब? ऑप्शन है महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या गुजरात। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गुजरात में। अगला क्वेश्चन नंबर 23 है, when and where was the first cement plant setup in India. Cement plant Bharat में पहली बार कब और कहाँ पे सेटअप हुई थी? चेन्नई में 1904 में, पोरबंदर में 1924 में, दालमिया नगर में 1937 में या कोट्टायम में 1967 में? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए चेन्नई में हुआ था 1904 में। क्वेश्चन नंबर 24 है, which of the following is an electronics industry. इसमें से क्या एक जो है वो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है? ऑप्शन ए है H M T Bangalore, option B है टिस्को जमशेदपुर, ऑप्शन सी है भेल हैदराबाद या ऑप्शन डी होगा बेलको रायपुर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी भेल हैदराबाद, ये एक इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है।
नेक्स्ट आगे अब क्वेश्चन नंबर 25 है, which of the following resources is a non renewable energy resource. इनमें से कौन सा एक नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स है? Solar radiation, crude oil, wind energy या फिर ऑल ऑफ द अबव, यानी ये सारे ही। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी क्रूड ऑयल। ये एक नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स है, बाकी ये रिन्यूएबल है। क्वेश्चन नंबर 26 है, human development report is published by. Human development report इनमें से किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है? यूएनडीपी, यूनेस्को, यूएनओ या फिर वर्ल्ड बैंक। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यूएनडीपी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? United Nation Development Programme. Question number 27 है, power sharing is desirable because it helps. Power sharing जरूरी है क्योंकि ये मदद करता है। ऑप्शन है to increase pressure on government, option B है to reduce possibilities of conflicts, option C है to generate awareness among people, या फिर option D to increase percentage of votes. तो इसका राइट आंसर है option B to reduce possibilities of conflicts, मतलब टकराव के पॉसिबिलिटी को वो कम करती है, इसलिए पावर शेयरिंग जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 28 है, most of the Sinhala speaking people in Sri Lanka are. Sinhala speaking people most of the Sri Lanka में क्या है? बुद्धिस्ट हैं, हिंदूज हैं, मुस्लिम्स हैं या फिर क्रिश्चियंस हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बुद्धिस्ट है। क्वेश्चन नंबर 29 है, which of the following is not a subject of the union list. अब बताना है कि इसमें से कौन सा एक यूनियन लिस्ट का सब्जेक्ट नहीं है, जो नहीं है वो हमें बताना है। फॉरेन अफेयर ये तो है, ऑप्शन बी करेंसी ये भी है, बैंकिंग भी है, लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। तो ये हम लोग का राइट आंसर होगा option D. Next question number 30 है, which of this is incorrect based on the constitutional amendment 1992। इसमें से कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1992 के अनुसार सही नहीं है? जो सही नहीं है हमें वो बताना है। तो पहला है 1/4 of positions are reserved for women, जो कि ये पहला ही वाला सही नहीं है, तो यही वाला हम लोग का ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, मतलब बाकी सब यार सारा सही होगा। तो ये 30 क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जामिनेशंस के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं एंड ये क्वेश्चन आपके परीक्षा में गारंटी आएंगे। एंड उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने अच्छे मार्क्स ऑब्टेन किए होंगे। एंड कमेंट, कमेंट करके हमें ये जरूर बताना कि आप लोगों ने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियोज़ में। Thank you, bye bye.